आज का ये वीडियो क्लास 11 के बच्चों के लिए होने वाला है। आज की इस वीडियो में हम class 11 का Geography का, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ जियो का जो है आपका Important Question होने वाला है। इस चैप्टर से, चैप्टर 8 से निकलने वाले जो भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। चैप्टर का नाम है वायुमंडल का संगठन तथा संरचना, और इससे जो हमने टोटल आपके 2 नंबर के 2 क्वेश्चंस लिए हैं, 3 नंबर के 2 क्वेश्चंस लिए हैं और आपका 5 नंबर का जो है एक क्वेश्चन लिया है। ठीक है, अब 5 क्वेश्चन टोटल लिए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे। वो क्वेश्चंस हमने आज की इस वीडियो में लिए हैं, तो वीडियो को पूरा देखना और अच्छे से समझना है। Geography का सबसे पहला आपका पेपर जियो का है, जिसे Geography आप शॉर्ट कहते हैं। यहाँ पे आते हैं, हमने कौन कौन से क्वेश्चन लिए। सबसे पहला क्वेश्चन जो लिया है उसका नाम है, वो क्वेश्चन है आपका प्रश्न 1, क्षोभ मंडल को जीवन दायिनी परत क्यों कहा जाता है। ठीक है, आपको जो है जितने भी मंडल है ये आपको वो एक बार 5 नंबर में जरूर देख लेना है। बाकी इसमें भी मैंने लिया है वो दिखा दूंगा मैं आपको। क्षोभ मंडल जो है किसे कहा जाता है, एक तरह से आप इसे बताएंगे, या इसे जीवन दायिनी परत जो है किसे किस लिए कहा जाता है। तो जीवन दायिनी का मतलब होता है जीवन देने वाले। तो क्षोभ मंडल क्या है, हमें मेनली इसी की वजह से जो है हम जीवित हैं। तो क्षोभ मंडल को जीवनदायिनी परत इसलिए समझा जाता है क्योंकि जीवित रहने के लिए समस्त अनुकूल दशाएं इस परत में होती है। ठीक है, अनुकूल जो भी हमें जीवन जीने के लिए चाहिए वो चीजें जो है क्षोभ मंडल में जो है पाई जाती है। इसके अलावा क्षोभ मंडल में देखिए वायु का चलना, वर्षा का होना, बिजली चमकना व बादलों का बनना, ठीक है, और मौसम संबंधी जो समस्त घटनाएं हैं वह इसी परत में होती है। तो क्षोभ मंडल आपको जो है सही से जो है इसे तैयार कर लेना है। क्षोभ मंडल जो है किसे कहते हैं और इसे जीवनदायिनी जो है परत क्यों कहा जाता है। ये आपका 2 नंबर का अंक क्वेश्चन था, ये आपका हो गया है। इसे आप पढ़ लेना एक बार। चैप्टर 8 से निकलने वाले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही हमने लिए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका प्रश्न 2 है, मौसम तथा जलवायु में अंतर स्पष्ट करें। तो मौसम तथा जलवायु में जो अंतर स्पष्ट करें, ये क्वेश्चन आ सकता है आपका 2 नंबर का है। और इसका उत्तर देखते हैं, मौसम होता क्या है, तो तापमान, वर्षा, वायु दाब, आर्द्रता, वायु की दिशा व गति आदि तत्वों का जो औसत जो है मौसम कहलाता है। जैसे तापमान कितना है, वर्षा कितनी हो रही है, वायु दाब, आर्द्रता, वायु की दिशा कहाँ की तरफ है, वह गति कहाँ है, ठीक है, इनको जब हम कैलकुलेट करते हैं एक तरह से कितने डिग्री है, तो ये क्या है, मौसम है। ठीक है, वहीं जलवायु की बात करें तो जलवायु क्या है, मौसम के तत्वों का औसत लंबी समय अवधि तक बड़े भूभाग पर कई वर्षों के अध्ययनों पर आधारित वायुमंडलीय दशाओं का की सामान्य अभिव्यक्ति होती है।
तो ये 2 नंबर में आपका हो गया। कभी मौसम पूछ लिया, जलवायु पूछ लिया, तो आप इजीली जो है इसे बता सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए, ये आपको याद रखना है। इन क्वेश्चनों से ये क्वेश्चन तो जरूर करके जाने हैं आपको, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका हो गया है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, 3 नंबर का ये क्वेश्चन है, ठीक है, 3 अंक का ये क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि वायुमंडल में जो धूल कण है उनका महत्व पूछा गया है। 3 नंबर में क्या महत्व रहता है वायुमंडल में, यानी आप समझिए कि ये जो हवाई चलती है या हमारे जो वायुमंडल है, ठीक है, वायुमंडल है, इसमें जो धूल कण होते हैं उसका क्या महत्व रहता है। तो देखिए वायुमंडल में जो है, वायुमंडल में वायु की गति के कारण सूक्ष्म धूल कण जो है उड़ते रहते हैं, ठीक है। हवा चलती है तो धूल कण उड़ते रहते हैं। ये धूल कण विभिन्न स्रोतों से प्राप्त होते हैं। इनमें जो है सूक्ष्म मिट्टी होती है, धूल होते हैं, समुद्री नमक, धुएं की कालिक, राख तथा उल्कापात के कण जो है इसमें सम्मिलित होते हैं। तो इसमें धूल कण में क्या क्या शामिल होंगे आपको बता दिया, मिट्टी, धूल, समुद्री नमक, धुएं की कालिक, राख तथा उल्कापात, ये सारे जो इसमें सम्मिलित होते हैं। चौथा पॉइंट है, ये धूल कण जो हमारे जीवन के लिए बहुत ही उपयोगी है। क्यों है? क्योंकि इसी प्रक्रिया से जो है बादल बनते हैं और वर्षा होती है। धूल कण सूर्यताप को रोकने तथा उसे परावर्तित करने का कार्य भी करते हैं। ये जो है सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय जो है आकाश में लाल तथा नारंगी रंग की जो है घटाओं का निर्माण करते हैं, ठीक है। यहाँ घटाव है, यहाँ ये घटाओं का निर्माण करते हैं। तो ये आपको समझ आ गया। 3 नंबर में वायुमंडल में जो धूल कण है उनका क्या महत्व है, धूल कण में क्या क्या होता है आप ये बता दोगे। इसी के कारण क्या है, बादल बनते हैं। ये जो है सूर्योदय होता है तो कैसा दिखता है और सूर्यास्त होता है तो कैसा दिखता है। साथ ही जो है ये जो है सूर्य से आने वाली जो हमारी रोशनी होती है, सूर्य से आने वाली धूल कण सूर्यताप को जो रोकने तथा उसे परावर्तित करने का कार्य भी करता है। जो रोशनी आती है या तो उसे परावर्तित कर देता है या रोकने का काम करता है। तो 3 नंबर में आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा, वायुमंडल में धूल कण का क्या महत्व है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हम 4 पे आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4 आपका जो है 3 नंबर का है, ठीक है। पूछा गया है क्वेश्चन नंबर चौथा, वायुमंडल के संगठन की संक्षेप में व्याख्या करें। वायुमंडल के संगठन की करना है तो वायुमंडल के संगठन की संक्षेप में व्याख्या करें। वायुमंडल जो है मुख्यतः किन गैसों से मिलकर, कुछ गैसें जलवाष्प एवं धूल कणों से बना है। जैसे वायुमंडल की गैसों का अधिकांश भाग क्या है, नाइट्रोजन है 78%, ऑक्सीजन क्या है 20.95% से युक्त है। इसके अलावा अतिरिक्त मुख्य गैसें कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, आर्गन हो गया, ठीक है, ओजोन आदि सभी गैसों का अपना महत्व है। ये गैसें जिस निश्चित अनुपात में है वहां बना रहता है। तो वायुमंडल में क्वेश्चन भी आ सकता है 3 नंबर में, कौन कौन सी गैसें रहती है, ठीक है, वायुमंडल ही पूछ लेगा। फिर वायुमंडल के संगठन में आपका जलवाष्प आता है, ठीक है। जलवाष्प, वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा किसी स्थान की जलवायु पर निर्भर करता है, किसी स्थान की जलवायु पर निर्भर करता है। कैसे? देखिए, अब यहाँ पे ज्यादा गर्म इलाका है, ठीक है, ये एक इलाका है, यहाँ बहुत गर्मी है, तो यहाँ वायुमंडल जो होगा वो इसी के ऊपर डिपेंड करेगा ना कि वायुमंडल कैसा होगा। यहाँ पे मान लीजिए पानी है, समुद्र है, तो यहाँ पे क्या होगा, बहुत ज्यादा जो है गर्म होगा, ठीक है, और साथ ही यहाँ से क्या है कि जलवाष्प यहाँ पे बहुत ज्यादा होगा, बारिश से यहाँ ज्यादा होगी। जलवाष्प जो है सूर्य ताप का कुछ भाग सोख लेती है। जो जलवाष्प है सूर्य से आने वाली जो रोशनी होती है उसे कुछ भाग जो है सोख लेती है और पृथ्वी से उत्सर्जित ताप को भी जो है ये ग्रहण करती है। इस तरह ये पृथ्वी को अधिक गर्म एवं अधिक ठंडा होने से बचाती है, ठीक है। तो जलवाष्प का मेन रोल रहता है आपका मौसम क्या है कि कैसा बना रहे, ज्यादा गर्म भी ना हो ज्यादा ठंडा भी ना हो, इसमें इसकी बहुत भूमिका होती है। अब धूलकण पे आते हैं, तो धूलकण आर्द्रता को ग्रहण करने के लिए केंद्रक का कार्य करते हैं और मेघों के निर्माण में ये सहायक होते हैं, जैसा कि मैंने आपको पिछले क्वेश्चंस में बताया। तो ये आपका जो है क्वेश्चन हो गया 3 नंबर का, और ये क्वेश्चन जो है 3 नंबर का 5 नंबर का भी आ सकता है। मैंने 3 नंबर लेके आपको बताया तो वैसे 5 नंबर का है, लेकिन जहां तक है 3 नंबर में आ सकता है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 4 हो गया कंप्लीट। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5वां है आपका वायुमंडल की संरचना का वर्णन करना है, ठीक है। और एक क्वेश्चन जो है चित्र सहित लिखा है, तो इसे चित्र हटा दीजिए, सिर्फ वायुमंडल की संरचना का वर्णन करना है आपको। 5 नंबर का ये आपका क्वेश्चन जो होने वाला है वो 5 अंक का होने वाला है। और इस क्वेश्चन में क्या है, वायुमंडल की संरचना, यानी हमारा जो वायुमंडल है, मतलब ये वायुमंडल हो गया, ये कई परतों में बटा है, ऐसे परतें में बटा है। तो सबसे पहली परत कौन सी है, दूसरी, तीसरी, चौथी, ठीक है, पांचवी कौन सी परत है, तो उसके बारे में हम जानेंगे। तो वायुमंडल की जो संरचना है उसके बारे में देख लेते हैं। सबसे पहला जो आता है आपका वो आता है क्षोभमंडल, ठीक है। पहले कुछ देख लेते हैं, भूमिका बना लेंगे। तापमान तथा वायु दाब के आधार पर वायुमंडल को जो है 5 प्रमुख परतों में बांटा जाता है। रासायनिक, देखिए क्वेश्चन बन सकता है, तापमान तथा वायु दाब के आधार पर वायुमंडल को कितने भागों में बांटा जाता है, वर्णन करें, ठीक है, ऐसे भी बन सकता है। रासायनिक संगठन के आधार पर वायुमंडल को 2 विस्तृत परतों होमोस्फीयर तथा हेट्रोस्फीयर में विभक्त है, ठीक है, इनमें बांटा जाता है। किंतु तापमान व गैसों के संगठन के आधार पर वायुमंडल को निम्नलिखित परतों में बांटा जाता है। और ये क्वेश्चन है, तापमान व गैसों के संगठन के आधार पर वायुमंडल को कितने भागों में बांटा जाता है, तो ये रहा आपका। सबसे पहला आता है क्षोभमंडल। क्षोभमंडल को ट्रोपोस्फीयर भी कहते हैं इंग्लिश में। मैंने इंग्लिश लिख दिया है बच्चों के लिए ताकि जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के भी हो वो भी समझ पाए। यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको जो है एक मैं बना देता हूँ यहाँ पे बॉक्स। अब ठीक है, ये मान लीजिए ये हमारा ऊपर, हमारा धरती का ऊपर का एरिया है। सबसे पहला जो परत है उसके बारे में हम बात करें, इसका नाम क्या है? क्षोभ मंडल, ठीक है, क्षोभ मंडल इसका नाम है और ये सबसे निचली परत है। इसकी जो औसत ऊंचाई है वो लगभग 13 किलोमीटर है। 13 किलोमीटर इसकी लगभग ऊंचाई हो, तो इसकी बात हो रही है इस हिस्से की, ये कितनी है? 13 किलोमीटर है। इसकी ऊंचाई भूमध्य रेखा से 18 किलोमीटर तथा ध्रुवों पर 8 किलोमीटर है। ऋतु तथा मौसम से संबंधित सभी घटनाएं क्या है इसी परत में घटित होती है। यह परत मानव के लिए बहुत उपयोगी है। ये आपका हो गया पहला क्षोभ मंडल। अब आते हैं दूसरे पे आगे, तो दूसरा आता है आपका समताप मंडल। समताप मंडल, यह परत जो है 50 किलोमीटर तक विस्तृत होती है, ठीक है। क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग है ये। इसके निचले भाग में जो है 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक जो है तापमान में कोई परिवर्तन नहीं आता, इसलिए इसे समताप मंडल कहते हैं। समताप मंडल क्यों कहते हैं इसे? क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, ये जो है निचले भाग में जो 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक इसका जो तापमान रहता है, निचले भाग मतलब कहने का मतलब 50 किलोमीटर है, यहाँ तक गया है, तो यहाँ से जो नीचे का 20 किलोमीटर भाग है ये कितना रहता है? समान तापमान में रहता है, इसलिए इसके ऊपर जो है इसकी, इसीलिए जो इसे समताप मंडल कहते हैं। इसके ऊपर जो है 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में वृद्धि होती है। इस परत के निचले भाग में जो है ओजोन गैस उपस्थित है, जो सूर्य से आने वाली जो पैराबैंगनी किरणें होती है उनका अवशोषण करती है, ठीक है। तो ये भी आ सकता है, पैराबैंगनी किरणें जो है किस मंडल में पाई जाती है, कौन रोकता है उसे, कौन अवशोषित करता है उसे, ये भी पूछा जा सकता है। दूसरा हो गया। तीसरे पे आते हैं मध्य मंडल, ठीक है। इस परत का जो विस्तार है 50 से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक है, ठीक है। इस परत का जो विस्तार कहाँ से है, हमने पहला परत देख लिया, दूसरा देख लिया, अब तीसरा देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा देख रहे, तो ये कितना है, 50 से लेके 90 किलोमीटर तक की ऊंचाई तक है। इस परत में ऊंचाई के साथ साथ तापमान में क्या आता है, गिरावट आती है। अब चौथा देखते हैं, चौथा आपका आयन मंडल। इस परत का विस्तार जो है 90 किलोमीटर से 400 किलोमीटर तक है, यानी इस ऊपर वाले का कितना है, 90 से 400 किलोमीटर तो तक है। यहाँ जो उपस्थित गैस के कण विद्युत अवशोषित होते हैं, इन्हें आयन कहते हैं। आयन मंडल पृथ्वी से प्रेषित रेडियो तरंगों को परावर्तित करके पृथ्वी पर वापस भेज देते हैं। तो ये आपका चौथा हो गया। और एक लास्ट बचता है इसी में लास्ट है आपका बाह्य मंडल। इसमें क्या होता है, आयन मंडल के ऊपर जो है वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है जिसे बाह्य मंडल कहते हैं। तो यानी क्या है, आयन मंडल के ऊपर का भाग क्या है, बाह्य मंडल कहते हैं। इस परत में वायु बहुत ही बहुत ही विरल है, जो धीरे धीरे बाह्य अंतरिक्ष में विलीन हो जाती है। तो यहाँ पे आपका ये 5 नंबर का क्वेश्चन जो है खत्म हो गया है। ये आपका था 5 नंबर का वायुमंडल की संरचना के बारे में, किस प्रकार की वह कैसे बनी हुई है, और किसी एक का भी पूछ सकता है वो, जैसे क्षोभ मंडल के बारे में ही पूछ लिया 2 नंबर में या 3 नंबर में, ठीक है। तो ये आपको रेडी कर लेना है, क्योंकि ये 5 नंबर का आपका क्वेश्चन 5 नंबर का ही नहीं बल्कि इसमें 2 नंबर के क्वेश्चन, 3 नंबर के क्वेश्चन सभी निकलने वाले हैं। तो एक बार देख लेना सबसे पहले कौन है, दूसरा क्या है, ठीक है। इजी तरीका बताऊं विशेषता देने की, तो सबसे पहले अगर क्षोभ मंडल आ जाए तो सबसे निचला परत है, ये याद कर लेंगे। फिर उसके आगे आ जाएगा आपका समताप मंडल, तो बोल दीजिए कि जो आपका सोम मंडल है उसके ऊपर का भाग समताप मंडल कहलाता है, फिर समताप मंडल के ऊपर का भाग मध्य मंडल कहलाता है, फिर इसके ऊपर का आयन मंडल कहलाता है, फिर इसके ऊपर का बाह्य मंडल। एक एक विशेषता तो ये हो गई आपकी तीनों में, ठीक है। एक एक विशेषता तो आप ये डाल ही देंगे सब में, और कुछ आप जो है इसकी ऊंचाई देख लेना और कुछ पॉइंट्स आपको याद कर लेना, छोटे छोटे पॉइंट्स बना लीजिए, इजीली आपको जो है ये क्वेश्चंस याद हो जाएंगे। तो ये था आपका जो है चैप्टर, आपके जो भी चैप्टर से निकलने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इस चैप्टर से, वायुमंडल का संगठन तथा संरचना, इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने निकाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हमने देखा है, उसके हिसाब से निकाला है आपके लिए, और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, इसको जरूर रेडी कर लीजिए इस चैप्टर से, ठीक है। और सबसे पहला आपका ज्योग्राफी का एग्जाम है, तो उसके लिए भी हमने जो है सैंपल पेपर प्रोवाइड करवा दिया है, नहीं देखा हो आपने तो आप चैनल पर जाकर वहां देख सकते हैं, आपको मिल जाएगा ज्योग्राफी का जो है सैंपल पेपर, जहाँ किस पैटर्न से आपका एग्जाम होना है वो पैटर्न हमने बना दिया है। तो आज का ये वीडियो यहीं खत्म करते हैं। इस वीडियो से 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाले, उसको जरूर पढ़ के जाना है आपको। आगे फिर हम मिलेंगे 9वें चैप्टर में, जहां उस चैप्टर के जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, और साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो नीचे आपको बॉक्स में रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसे आप क्लिक करके जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल का आइकन जो है ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, जिससे हम जो जब भी नई वीडियोस डालेंगे तो वो आपके पास जो है सबसे पहले पहुंचेगी। तो यही था आज का वीडियो, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।